जय हिंद एवरीवन। सोशल स्टडीज़ के एक नए लेक्चर में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर हम दो चैप्टर का ओवरव्यू करेंगे NCERT से कि आपको कैसे पढ़ना चाहिए, किस तरह के सवाल आते हैं, ये चीज़ें मैं समझाने की कोशिश करूँगा। तो दो चैप्टर हमारे होने वाले हैं Geography के, एक क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर थ्री ड्रेनेज जो आपके सामने दिख रहा है, और दूसरा एक सेकेंड जो चैप्टर है वो है वाटर रिसोर्सेज, चैप्टर नंबर थ्री ही है लेकिन क्लास टेंथ का है। अब ये दोनों चैप्टर मैंने एक साथ आपको इसलिए दिए हैं क्योंकि ड्रेनेज जो है वो हमें सिखाता है कि भारत में नदियाँ कौन-कौन सी हैं, कहाँ-कहाँ हैं, इसके बारे में बहुत डिटेल में बताता है, और उन नदियों का हम भारत में यूज कैसे करते हैं ये वाटर रिसोर्सेज बताता है, या फिर हम पानी का यूज कैसे करते हैं ये हमें ये सिखाता है। तो दोनों चैप्टर आप सभी लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मैंने आपको DPP भी प्रोवाइड की है, देख लीजिए ये क्वेश्चंस हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ताकि आप प्रैक्टिस भी कर सकें। इन दोनों चैप्टर को पढ़ने के बाद इनको अटेम्प्ट करिएगा। ये DPP आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल कौन सा है? Rankers NTSE, डायरेक्टली टेलीग्राम पे सर्च करके इसके पा सकते हैं। इसमें आपको पूरा पेपर मिल जाएगा और सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे ड्रेनेज की, लेकिन उससे पहले मैं आप लोग आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिस तरह से मैं आपकी लगातार हेल्प कर रहा हूँ, आप सभी लोगों का भी फर्ज बनता है कि वीडियो को लाइक किया करिए, कमेंट्स किया करिए, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, या फिर अच्छा लगा लगा करे तो अपने रिव्यू दिया करिए, कोई चीज़ ना अच्छी लगे तो अपने सजेशंस दिया करिए, और चैनल को सब्सक्राइब किया करिए, क्योंकि जिस तरह से हम लोग काम कर रहे हैं, जो भी चीज़ें आपको प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है, क्योंकि we are giving our whole day for this. और बस इतनी छोटी सी डिमांड है कि आप चैनल को शेयर किया करिए, वीडियोस को लाइक किया करिए। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि we are providing content, we are not providing only ज्ञान, ठीक है। तो ये उम्मीद है आपसे, और बहुत सारे बच्चे करते भी हैं, उन सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो ड्रेनेज सिस्टम मतलब कि आपको बेसिकली देखिए ड्रेनेज सिस्टम क्या सिखाता है कि भारत में नदियाँ कैसी कैसी हैं। दो तरह की नदियों के बारे में पढ़ाया गया है। एक तो वो नदियाँ जो हिमालय से निकलती हैं, ठीक है, जो एकदम हिमालय पर्वत से निकलती हैं, क्योंकि वो कुछ ग्लेशियर के कारण निकलती हैं, मतलब हिमालय का बर्फ जो पिघलता है उसके कारण जो नदियाँ होती हैं उत्पन्न होती हैं, उन नदियों के बारे में, वो तो मेजर नदियाँ हैं देश की, जिस पर वो जो उत्तरी मैदान है, यूपी, बिहार, पंजाब, ये जो क्षेत्र हैं, इनका सिंचाई सिस्टम इन्हीं नदियों पर डिपेंड करता है। और द पेनिसुलर रिवर, ये कौन सी नदियां हैं? ये नदियां वो नदियां जो बारिश के कारण से आती हैं और मतलब सीजनल नदियां हैं। ये नदियां आपको हमेशा नहीं निकले दिखने दिखेंगी, लेकिन हिमालयन रिवर आपको बारह महीने दिखेंगी, क्योंकि एक तो बारिश के कारण होता ही होता है, वैसे जब गर्मी होती है तो हिमालय पे बर्फ पिघलता है, बर्फ पिघलता है तो नदियों में पानी रहता है। तो हिमालयन रिवर के बारे में आपको पढ़ना है और द पेनिसुलर रिवर के बारे में, प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में पढ़ना है। तो दो तरह की नदियों के बारे में बहुत विशेषकर यहाँ पढ़ना है। हिमालयन रिवर जो है वो, वो उसमें आपको ये आपका इंदस रिवर सिस्टम पढ़ना है, उसके बाद गंगा रिवर सिस्टम पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद ये भारत की नदियों का पूरा सिस्टम है, ये जाल है, ये जब जो कि आपको सिखाया गया। देखिए ये इस तरह के हिमालय से जो जो नदियाँ निकली हैं, देखिए ये गंगा नदी निकली है, ये यमुना नदी निकली हुई है, ये सादरा नदी निकली हुई है, घाघरा नदी निकली हुई है, और सभी जाकर कहाँ मिलती हैं, प्रयागराज के आसपास। ये देखो प्रयागराज के आसपास यहाँ पर वो मिल जाती हैं, और बिहार में पटना के आसपास कहीं पे बहुत सारी नदियाँ जाकर मिलती हैं, और सभी नदियाँ जाकर कहाँ गिरती हैं, बंगाल की खाड़ी में, मतलब ये गंगा और यमुना वाली, ठीक है। और ये इस तरह से ये प्रयागराज में संगम होता है यमुना और गंगा का। इसके आगे वाराणसी से होते हुए पटना, फिर उसके बाद बंगाल होते हुए ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। तो इस तरह से सिस्टम है नदियों का। ब्रह्मपुत्र नदी किस तरह से कहाँ से आती है, अलग-अलग जगह पे इसका नाम क्या है। उसके बाद ये, ये जो नदियाँ हैं, ये देखो ये पेनिसुलर नदियाँ जो प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं, जैसे नर्मदा हो गया, गोदावरी हो गया, कृष्णा हो गया, कावेरी हो गया, ठीक है, कोल्लावेरी है ये, कृष्णा सागर हो गया, और कावेरी नदी यहाँ है। इस तरह से ये इंपॉर्टेंट नदियाँ जो आपको पता होना चाहिए। चंबल नदी यहाँ है, ठीक है, गोविंद सागर, कुछ नदियाँ जो हमारे पाकिस्तान में जाती हैं, इंदस नदी, झेलम नदी, चेनाब, रावी, सतलज, ठीक है, ये नदियाँ जो जाकर अरब सागर में गिरती हैं। इस तरह से चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। बेसिकली आपको नदियों के बारे में एक ज्ञान दिया जाएगा कि भारत में कौन-कौन सी नदियाँ कहाँ-कहाँ से फ्लो करती हैं, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक ये हो जाता है ब्रह्मपुत्र नदी सिस्टम। और मैं आप लोगों से बार-बार ये कहता हूँ कि ये जो रेड लाइन रेड बॉक्स के अंदर होता है, इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ा करिए, ठीक है। नमामि गंगे प्रोग्राम अभी जो चल रहा है वो, वो क्या है इसके बारे में, इस पर बेस्ड क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। रिसेंट में इन पर क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, जो भी रेड लाइन बॉक्स के अंदर आता है। ब्रह्मपुत्र नदी को जो है वो तशांग पो तिब्बत में कहा जाता है और जमुना कहा जाता है कहाँ पर, बांग्लादेश में। तो ब्रह्मपुत्र के अलग-अलग नाम होते हैं अलग-अलग देशों में, क्योंकि बहुत सारे देशों में फ्लो करते हैं। फिर उसके बाद जब ब्रह्मपुत्र पढ़ लेंगे तो उसके बाद पेनिनसुलर के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा अलग-अलग, जैसे नर्मदा के बारे में। फिर उसके बाद ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, तापी नदी, गोदावरी नदी, उसके बाद महानदी, ठीक है, महानदी का नाम ही महानदी है, ठीक है, कृष्णा, कावेरी। और मैं बार-बार कहता हूँ कि अंदर वाले जो बॉक्स के हैं ये बहुत ध्यान से पढ़ा के, the name of the biggest waterfall in the area. अब जैसे ये फाइंड आउट किया है ना, इसको फाइंड आउट करके अपने बुक में लिख लीजिए, क्योंकि, अ, बिगेस्ट हो सकता है कि आपके एग्जाम में सीधा पूछ लेते the biggest waterfall in the India, तो इस तरह के सवाल हमेशा आते हैं। फिर उसके बाद नदियों के बाद आपको झील के बारे में पूछना है, झील पर भी क्वेश्चन आते हैं। मतलब तीन इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई, एक तो हिमालयन नदी हो गई जो हिमालय से निकलती है, उसके बाद पेनिसुलर हो गई जो आपके, अ, मैदानों में, मैदानी क्षेत्र में होती हैं, और उसके बाद लास्ट लेक्स इस चैप्टर के बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, लेक्स पर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। Lakes of large extent are called seas like Caspian, Caspian and Red and the Aral.
और उसके बाद role of the rivers in the economy, यहाँ पे बहुत कम पढ़ाया गया है। यही चीज़ आपको नेक्स्ट चैप्टर में मैं बताऊंगा, वाटर रिसोर्सेज में, जो कि के चैप्टर क्लास टेंथ का चैप्टर है, वहाँ पे पढ़ाया गया है। रिवर पॉपुलेशन के बारे में कि नदियों से कौन कौन सा प्रदूषण होता है, फिर नेशनल रिवर कंजर्वेशन प्लान क्या है इंडिया का, ये कब लागू हुआ था, इसके बारे में। तो मतलब जो भी चीज़ें हाईलाइटेड है उनको तो आपको ध्यान से पढ़ना है। चैप्टर एक बार आप शुरू करेंगे, बहुत बड़ा बड़ा चैप्टर नहीं है, एक एक दिन में आप निपटा सकते हैं, ठीक है, अगर आप पढ़ने की कोशिश करेंगे तो। उसके बाद NCERT के ऑप्शनल हों चाहे क्वेश्चंस हों, उनको अटैम्प्ट जरूर करिएगा, क्योंकि NCERT के क्वेश्चन तो करने ही करने हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप chapter number three of class ninth geography का बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ें हाईलाइट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट नदियों को हाईलाइट कर लीजिएगा। देखिए मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ, जैसे इसी प्रकार के क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं, आ, आप देख सकते हैं। जैसे ये मान लीजिए NTSE, ये दिखाता हूँ, ये देखिए साल्टी वाटर लेक कहाँ पे है, साल्टी वाटर लेक इसमें से कौन सा है, भाखरा नांगल प्रोजेक्ट कब बनाया गया था, on which following river Sardar Sarovar dam built, ये सारे वाटर रिसोर्सेज के हैं, अभी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। On which river the Chambal is tributary, ये सारी चीज़ें इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, NCERT से ही आते हैं। अब बात करते हैं वाटर रिसोर्सेज पे। वाटर रिसोर्सेज आपको क्या बताता है कि ये जो पानी है इसको हम यूज कैसे कर सकते हैं, ये हमें नुकसान कैसे पहुंचा सकते हैं। देखिए पानी हमसे हमें फ़ायदा भी देता है, नुकसान भी देता है। जब बाढ़ आ जाएगा तो हमें काफ़ी कष्ट भी देता है। अभी बिहार विहार क्षेत्र में आप देख सकते हैं कि बहुत बाढ़ आया था। अभी हमारे उत्तर प्रदेश के, हम जहाँ रहता हूँ बनारस में रहता हूँ, वहाँ पे भी बाढ़ आया था। तो वाटर हमारे लिए यूजफुल भी है, हार्मफुल भी है, लेकिन उसके अलग अलग तरीके हैं। तो सबसे पहला आपको टॉपिक सिखाता है कि water scarcity of and the need of the water conservation and management. आपको कैसे इसको मतलब कि बचाना चाहिए, कैसे इसको मैनेज करना चाहिए, ये वाला हेडिंग आपको ये चीज़ सिखाता है, ठीक है। कुछ तरह से ये चीज़, सारी चीज़ें दिखाई गई हैं कि देखिए बाढ़ में हमारे पास पानी की कितनी अत्याधिकता हो जाती है और जब सूखा उखा पड़ता है तो देखिए पानी की कितनी कमी होती है। हिमालयन क्षेत्र हो गया या फिर रेगिस्तानी क्षेत्र हो गया, वहाँ पर पानी की कितनी कमी होती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें सिखाई गई हैं। Multipurpose river project and integrated water resources management, current में जो भी रिसोर्सेज, जो भी मैनेजमेंट वाटर को लेकर चल रहे होंगे उनको आप गूगल करके सर्च करके अपने बुक पे लिख लीजिएगा, क्योंकि करंट की चीज़ें जो भी, जैसे नमामि गंगे योजना जो भी गंगा को लेकर चल रही है, या फिर गंगा के सफाई को लेकर कोई योजना चल रही हो अलग से यूपी गवर्नमेंट की, या अलग-अलग क्षेत्र में आपके यहाँ अगर किसी नदियों को लेकर कुछ चल रहा हो तो उनको ज़रूर पढ़िएगा। उसके बाद ये क्या आपको दिखाई दे रहा है, ये डैम दिखाई दे रहा है, जो कि हम पानी को रोककर उससे बिजली पैदा करते हैं, सिंचाई के लिए उपयोग करते हैं, अलग-अलग चीज़ों नहरों के माध्यम से अलग-अलग क्षेत्रों में भेजते हैं। वो सारी चीज़ें हमें डैम सिखाता है। तो अलग-अलग डैम पे हर साल क्वेश्चन आते हैं। जैसे आपके आसपास क्षेत्र, मतलब आपके स्टेट की जो भी नदियाँ होंगी उन पर इंपॉर्टेंट जो डैम होंगे उनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। और ये सारी चीज़ें आपको लूसेंट से बहुत ही ईजिली मिल जाएंगी, तो लूसेंट आपके पास रहेंगी तो इन सब चीज़ों को पढ़ने में आपको हेल्प होगी। इसके अलावा डैम तो मैंने आपको बता दिया, जो अलग-अलग जो इम्पोर्टेंट डैम्स हैं इंडिया के उनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा, जो बिग डैम्स हैं, स्मॉल डैम्स हैं उनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ये सारी चीज़ें हैं।
ठीक है, ये देखो नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में जरूर पढ़िएगा, क्योंकि जो भी चीज़ें आपके NCERT में दी हैं उनको तो आपको नहीं छोड़ना है, ठीक है। ये जो डू you know के अंदर आता है ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है, छोड़िएगा मत, ठीक है। उसके बाद ये मेजर रिवर आपको फिर से वही दिखाया गया है जो पिछले साल है, लेकिन अलग-अलग प्रोजेक्ट्स भी इस पर दिखाया गया है कि कौन-कौन से प्रोजेक्ट। अभी जैसे इंपॉर्टेंट चैप्टर में इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ कि अफगानिस्तान में जो ये क्राइसिस हुआ है इसमें हमारे देश का कोई एक डैम परियोजना थी जो कि वहाँ पे चल रही थी, तो उसके बारे में डिटेल में ज़रूर पढ़िएगा। ये इस तरह की चीज़ें आपको हेल्प करती हैं, ठीक है। यही मैं आपको लगातार कहता हूँ कि कौन सा डैम परियोजना हमारी वहाँ पे चल रही थी, रेन वाटर हार्वेस्टिंग किस तरह से की जाती है, इस पर बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अलग-अलग क्षेत्रों में कहाँ कहाँ ज़्यादा बाढ़ आते हैं उन पर देख लीजिएगा क्वेश्चन, बिहार में अक्सर बाढ़ आते हैं। Roof top water rain water harvesting, हम छतों पर कैसे पानी को बचाते हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में इस तरह की चीज़ें की जाती हैं। इरिगेशन सिस्टम अलग-अलग भारत में अपनाया जाता है, जैसे नहरों के माध्यम से या फिर कुआं या फिर हैंड पंप या फिर आपका समरसेबल या फिर ट्यूबवेल के माध्यम से अलग-अलग सिंचाई। बट कुछ ऐसे क्षेत्र होते हैं जहाँ पे पानी पहुँचाना मुश्किल होता है, तो वहाँ पे इस तरह का बम्बू सिस्टम लगाया जाता है इरिगेशन के लिए। वो चीज़ें आपको यहाँ पे डिटेल में समझाई गई हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। तो ये पूरा था, इस पर based multi multi multiple choice question जरूर देख लीजिएगा, ये आपके बोर्ड के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा और आपके लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो बेसिकली ये दो चैप्टर आपको क्या सिखाता है कि भारत में नदियाँ कौन सी हैं, झीलें कौन सी हैं, कहाँ कहाँ उन नदियों का हम किस तरह से उपयोग करते हैं, डैम्स कैसे हैं, नदियों के पानी को हम बचा कैसे सकते हैं या फिर उन उनके पॉल्यूशंस को कैसे रोक सकते हैं, ये सारी चीज़ें ये दोनों चैप्टर्स आपको सिखाती हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये चैप्टर्स के छोटे से कॉन्सेप्ट को पढ़ाने के बाद आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। तो अब आप क्या करेंगे, NCERT को प्रॉपर रीड करेंगे। दो चैप्टर है, दो से तीन दिन में आप इनको फिनिश कर सकते हैं। अगर आप मेरे प्रोसेस से चलेंगे तो मेरी, मेरा भी टारगेट है कि पंद्रह सितंबर तक कम से कम Geography और सिविक्स, ये दो जो सब्जेक्ट हैं, इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर की रिव्यू और आपको DPP प्रोवाइड कर दूं। और टाइम मिलता है तो मैं हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स के भी DPP आपको प्रोवाइड करूंगा। तो I am trying my best, आप भी ट्राई करिए। इसके बाद आपकी अगर कोई नेक्स्ट रिक्वायरमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट किया करिए, ताकि मुझे पता चले कि आपकी क्या नीड है। और लगातार मैं आपके लिए वर्क कर रहा हूँ, तो आपका भी ये कर्तव्य बनता है कि वीडियोज़ को लाइक किया करिए, शेयर किया करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करिए, ठीक है। तो यहीं पर मैं छोड़ता हूँ। DPP जाकर आप टेलीग्राम से जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, Rankers NTSE, मैं लगातार बता रहा हूँ आपको Rankers NTSE. तो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ, आप भी पूरी तरह से कोशिश करिए। NTSE जो भी एग्जाम है आप अच्छा कर सकते हैं, बशर्ते आपको लगातार मेहनत करना पड़ेगा। जिस तरह से आप पिछले चार महीनों से मेरे साथ कर रहे हैं, अगले चार महीने भी आपको मेहनत करने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहीं पे मैं आपको छोड़ता हूँ, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Bye bye, take care, love you all and जय हिंद।